दोस्तों, टाइमर स्विच की वायरिंग किस तरह से की जाती है? यहाँ पर वन टू नंबर पे न्यूट्रल फ़ेज़ कनेक्शन है, थ्री फोर फाइव नंबर पे एन ओ एन सी का कनेक्शन है। यहाँ पर आपको टाइमर स्विच इस तरह का नज़र आता है। नीचे की तरफ़ तीन कनेक्शन है, ऊपर की तरफ़ दो कनेक्शन है। नीचे की तरफ़ यहाँ पर आप देखें एन ओ एन सी के यहाँ पर वायरिंग जो है रेड कलर की यहाँ पर लूपिंग कनेक्शन करनी है, ऊपर के फ़ेज़ कनेक्शन के साथ में मैच कर देना है। इस तरह का लूपिंग कनेक्शन आपको कर देना है। अब यहाँ पर होल्डर का कनेक्शन बेसिकली रिले के ऑन साइड में आपको यहाँ पर सेट करना है। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ़ हमें न्यूट्रल फेज ऐड करना है, तो सबसे पहले हम फेज कनेक्शन का ऐड यहाँ पे करेंगे, जो लूपिंग कनेक्शन है नीचे की तरफ़ फेज जा रहा है। अब न्यूट्रल की बारी आती है तो न्यूट्रल आपको होल्डर के यहाँ इसी के साथ में ही एक ब्लैक कलर का वायर ऐड करना है और अब इसके अंदर आपको पावर सप्लाई दे देनी है और टाइमर को चालू करके चेक कर लेना है। बेसिकली टाइमर का मकसद यही होता है कि आपको मोटर जो है दिन में दो बार चलानी है, तो आप इसके अंदर टाइमिंग सेट करके दिन में दो बार रोज़ाना आप चला सकते हैं ऑटोमेटिकली, आपको कोई भी प्रोसेस नहीं करना होगा।